हेलो, इस वीडियो में हम text box के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि text box क्या है। तो text box स्क्रीन पर एक आयताकार बॉक्स होता है जिसमें हम अपने टेक्स्ट को एंटर करते हैं। जब हम text box में क्लिक करते हैं तो एक कर्सर दिखाई देता है। जहां पर हमें कर्सर दिखाई देता है वहां पर हम कुछ भी लिख सकते हैं। इस text box को हम बिना कट कॉपी पेस्ट किए एक स्थान से दूसरे स्थान में ले जा सकते हैं। text box बनाने के लिए हम insert tab पे जाएंगे। insert tab पे जाने के बाद text box पे जाएंगे और यहाँ पे ये फर्स्ट कमांड है text box, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कितने जगह पे हमने इसको text box बनाना है वहाँ पे इसको ड्रैग करेंगे। ये हमने इसको ड्रैग किया, ये यहाँ तक, तो ये text box के लिए लिखने के लिए यहाँ पे आ जाएगा। ये कर्सर यहाँ पे दिया हुआ है, इसका मतलब ये है कि यहाँ से हम लिखना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे हम कुछ भी लिखेंगे, जैसे यहाँ पे हमने लिखा my YouTube channel is named by ysgyantech, ये हमने यहाँ पे लिखा। लिखने के बाद हम इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसका हम यहाँ पे साइज़ बढ़ाएंगे। ये फ़ॉन्ट साइज़ हमने इसको बढ़ाया, यहाँ पे फ़ॉन्ट साइज़ हमने किया 32, ये फ़ॉन्ट साइज़ किया। फ़ॉन्ट साइज़ करने के बाद इसको सेंटर में करेंगे, ये सेंटर में किया। सेंटर में करने के बाद इसको यहाँ पे बोल्ड करेंगे, ये बोल्ड में हो गया। बाहर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जितना भी लिखा हुआ है हमने text box में लिखा हुआ है, तो अब ये जो हमने यहाँ पे लिखा हुआ है इसको हम बिना कट कॉपी पेस्ट किए एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जा सकते हैं। जैसे ये देखो, हमने यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ से खींच के हम इसको उठा के कहीं भी ले जा सकते हैं। जहाँ भी हमने इसको रखना है वहाँ पे इसको रखेंगे। जैसे यहाँ पे रखना है तो यहाँ पे रखेंगे, या यहाँ पे राइट साइड टॉप में रखना है तो टॉप में रखेंगे, या लेफ़्ट साइड के टॉप में रखना है तो यहाँ पे रखेंगे, या बॉटम में रखना है तो बॉटम में रखेंगे। तो हम इसको कहीं भी text box को उठाकर ले जा सकते हैं। तो यहाँ पर हम जब text box बनाते हैं तो ये फॉर्मेट टैब ये बन जाता है। यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अगर एडिट शेप, इसकी शेप को एडिट करना है तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और चेंज शेप, यहाँ से शेप चेंज करनी है तो यहाँ से हम शेप को चेंज कर सकते हैं। जैसे ये रेक्टेंगल्स, ये अगर हमें ये शेप चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो इस शेप में ये बन जाएगा। ये text box चेंज हो गया है।
इसके बाद आगे है ये शेप स्टाइल, ये सभी स्टाइल है। ये देखो इसमें करेंगे तो ये स्टाइल आएगा, इसमें करेंगे ये स्टाइल आएगा, या और स्टाइल चाहिए text box का तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, मोर पे क्लिक करेंगे। मोर पे क्लिक करने के बाद ये देखो सभी स्टाइल आ जाएंगे। तो जो भी स्टाइल चाहिए उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, वही स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। सपोज करो हमें ये स्टाइल चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये स्टाइल यहाँ पे अप्लाई हो गया। अप्लाई होने के बाद अगर हम यहाँ पे शेप फिल करेंगे, इसको शेप फिल करने के लिए इसमें भी अलग-अलग कलर आएंगे। ये देखो अलग-अलग इसमें कलर है, जो भी कलर चाहिए उस कलर पे हम क्लिक करेंगे, वही कलर यहाँ पे आ जाएगा। ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया तो ये text box का शेप कलर यहाँ पे चेंज हो जाएगा। इसके बाद शेप आउटलाइन, अगर हम ये text box की आउटलाइन इसको चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वेट पे जाएंगे और यहाँ पे पहले ये कोई भी स्टाइल लेंगे, जैसे सपोज करो हमने ये लिया, ये लेने के बाद ये देखो आउटलाइन ये इसमें आ जाएगा। इसके बाद अगर ये कलर हमने चेंज करना है तो यहाँ पे जाएंगे शेप आउटलाइन पे, और अगर हम कलर चेंज करना चाहते हैं, जैसे ये पर्पल ये रखना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो शेप आउटलाइन यहाँ पे चेंज हो जाएगी। इसके बाद शेप इफेक्ट, तो यहाँ पे शेप इफेक्ट चेंज करना है, प्रीसेट में करना है, कौन सा चाहिए, इसमें चाहिए, ये देखो चेंज हो रहा है, ये इसमें चाहिए, या बस ये सभी यहाँ पे स्टाइल हैं, जिसमें भी चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे वही आ जाएगा। सपोज करो हमें ये प्रीसेट सेकंड वाला चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये सेकंड वाला यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद text box को यहाँ पे शेप इफेक्ट फिर जाएंगे और यहाँ पे शेडो पे जाएंगे। अगर शेडो करना है इसको text box को तो यहाँ पे शेडो में करेंगे। इसके बाद अगला है रिफ्लेक्शन, अगर रिफ्लेक्शन चाहिए इसमें चाहिए तो ये देखो ये रिफ्लेक्शन में आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो इसकी रिफ्लेक्शन यहाँ पे आ रही है ये text box की। इसके बाद फिर यहाँ पे शेप इफेक्ट में जाएंगे। अगर ग्लो में करना चाहते हैं, ये देखो ग्लो में, किस ग्लो में करना चाहते हैं, सपोज करो हम इस ग्लो में करना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो इस ग्लो में ये text box आ जाएगा। इसके बाद फिर शेप इफेक्ट पे जाएंगे। इसके बाद है सॉफ्ट एज, यहाँ पे जो भी यहाँ पे सॉफ्ट एज चाहिए वहाँ पे क्लिक करेंगे, ये उसमें बन जाएगा। इसके बाद बीवर, ये भी स्टाइल है, यहाँ पे जो भी चाहिए इसमें चाहिए या इसमें चाहिए, सपोज करो हमें ये इसमें चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो ये इसमें चेंज हो जाएगा। इसके बाद फिर शेप इफेक्ट में जाएंगे और थ्री डी रोटेशन, ये देखो, ये जो text box है इसको अगर थ्री डी रोटेशन में करना है तो यहाँ पे ये देखो थ्री डी रोटेशन में ये आ रहा है। जैसे सपोज करो हमें ये चाहिए तो ये देखो इसमें बन के ये आ जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पे हम text box को बना सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट को अट्रैक्टिव बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि text box को कैसे क्रिएट किया जाता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।